हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे आप सब? स्वागत है आपका फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। और आज हम स्टार्ट करेंगे शॉर्टकट स्पेशल series का लेक्चर नंबर 18। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको कुछ मिसलेनियस क्वेश्चन कराऊंगा, मैं 10 क्वेश्चन कराऊंगा और मैं कहता हूं उन 10 क्वेश्चंस के थ्रू आप डिफरेंशिएशन के ऊपर बहुत कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा। ठीक है, डिफरेंशिएशन नहीं और भी मिसलेनियस टॉपिक के चीज़ें आपको सीखने को मिलेगी। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखो और एग्जाम के अंदर इनमें से अगर कोई क्वेश्चन आता है या इन कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड कोई क्वेश्चन आता है तो मैं कहता हूँ आप गलत नहीं करोगे और उनको फटाफट आप सोल्व करोगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखो क्वेश्चन क्या है। If f x be a polynomial function of second degree, f x आपको सेकंड डिग्री का एक पॉलिनोमियल फंक्शन गिवन है। देखो सेकंड डिग्री का जो फंक्शन होता है वो कैसा होता है, सेकंड डिग्री का फंक्शन होता है ऐसा, a x square plus b x plus में सी, ये होता है। और फंक्शन कहता है ऐसा ही है। और एफ वन जो है ना वो किसके इक्वल गिवन है आपको, एफ ऑफ माइनस वन, यानी कि इस फंक्शन में चाहे आप एक्स को वन रखो चाहे आप एक्स को माइनस वन रखो, वो दोनों क्या है इक्वल आएंगे। Such that a b c are in A P, और ए बी सी क्या है ए पी के अंदर है। तो बताओ f dash a, f dash b और एफ डैश सी क्या होंगे। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले मैं आपको ए पी के कुछ पॉइंट बता देता हूँ कि क्या होता है। जैसे मान लो कोई ए पी है, यहाँ ये कंसेप्ट आपके जो है ना एपी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अब जैसे एपी है मान लो टू फाइव एट इलेवन फोर्टीन, ये सबको पता है ये क्या है, एक एपी है। मैं इसमें आपको ये कंसेप्ट बताना चाहता हूँ कि अगर इस एपी की सभी टर्म को, अगर इस एपी की सभी टर्म को हम मान लो किसी नंबर के से मल्टीप्लाई कर देते हैं, this AP is multiplied by k, multiplied by k, multiply by k का मतलब ईच टर्म, हर एक टर्म को अगर हम के से मल्टीप्लाई कर दें तो जो नई सीरीज आएगी, यानी कि जो आएगी टू के, फाइव के, एट के, इलेवन के, फोर्टीन के, ये जो सीरीज आएगी, ये जो सीक्वेंस आएगी, ये भी क्या होगी, एपी होगी। ये भी क्या होगी, एपी। आप करके देख लो, आप इसको के की जगह टू ले लो आप, है ना, के की जगह आप टू ले लो तो नई सीक्वेंस क्या आएगी, हर एक टर्म को क्या कर दो टू से मल्टीप्लाई। जैसे हर एक टर्म को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो आपकी सीरीज ये आ जाएगी, हर एक टर्म को टू से मल्टीप्लाई करोगे आपकी सीरीज ये आ गई। बताओ क्या ये एपी नहीं है? आप कहोगे जी बिल्कुल एपी है। अच्छा इस एपी का कॉमन डिफरेंस कितना है आप ये भी बता दो, सिक्स, और इस एपी का कॉमन डिफरेंस कितना था आपका थ्री, यानी कि अगर हर एक टर्म को आप टू से मल्टीप्लाई करते हो तो कॉमन डिफरेंस भी क्या हो जाता है, पहले से डबल होता है। ठीक है, तो ये कंसेप्ट आपके यहाँ तो काम आएंगे डिफरेंशिएशन में, साथ में आपकी कुछ एपी की भी रिवीजन हो जाएगी। ठीक है, इसी तरह से चाहे आप इस के से मल्टीप्लाई कर दो चाहे क्या कर दो डिवाइड कर दो, if each term, if each term is divided by k, divided by k, the new sequence, the new sequence will also be an AP. वो भी क्या होगी, एपी होगी।
Be an AP. अच्छा, ये तो था डिवाइड करना और मल्टीप्लाई करना, फिर प्लस और माइनस कर दें तब आप समझो कि क्या तब भी होगी, यस तब भी होगी। अरे अगर हर एक टर्म के अंदर आप कोई नंबर ऐड कर दो, जैसे मान लो फाइव फाइव ऐड कर दो सभी में, तब भी नई सीक्वेंस क्या बनेगी, एपी। अगर हर एक टर्म में से आप सेम नंबर को सब्ट्रैक्ट कर दो तब भी नई सीक्वेंस क्या बनेगी, एपी। ये मैंने एपी के अंदर आपको सब कुछ बताया हुआ है, ठीक है। अब देखो इस अपना क्वेश्चन है जो क्वेश्चन नंबर वन, इस पे चलते हैं। यहाँ पे आपको जो है ना एफ एक्स एक सेकंड डिग्री का पॉलिनोमियल मानना है और इस तरह से मानना है कि जिसमें एफ वन और एफ ऑफ माइनस वन आपका क्या हो, सेम हो। ये क्या हो आपका बच्चे, सेम हो। तो आप बस मुझे ये बता दो, आप मुझे ये बताओ कि क्या मैं एफ एक्स को सेकंड डिग्री का पॉलिनोमियल सिर्फ एक्स स्क्वायर मान लूँ? सिर्फ एक्स स्क्वायर भी तो सेकंड डिग्री का पॉलिनोमियल है ना। अच्छा, क्या ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है f of one equal to f of minus one? हाँ करता है, क्योंकि चाहे आप वन का स्क्वायर करो चाहे आप माइनस वन का स्क्वायर करो, दोनों का आंसर क्या आना है, वन। यानी कि मैं एफ एक्स को एक्स स्क्वायर मान सकता हूँ और मैंने मान लिया, ठीक है। अब आपको क्या आपको निकालना क्या है, f dash a, f dash b और एफ डैश सी किसमें है आपको ये बताना है। एपी में है, जीपी में है, एचपी में है या इनमें से कोई नहीं, ठीक है। एफ डैश एक्स निकालो सबसे पहले, तो कितना आ गया बताओ, two x. F dash x कितना आ गया आपका, टू एक्स। अब यहाँ से आप क्या निकाल लो, एफ डैश ए यानी एक्स की जगह ए पुट कर दो, एफ डैश बी निकालोगे तो टू बी आ जाएगा और एफ डैश सी निकालोगे तो कितना आएगा आपका, टू सी। यानी अब आपको ये निकालना है कि टू ए, टू बी और टू सी जो सीक्वेंस है वो क्या होगी, वो क्या होगी, एपी होगी, जीपी होगी, एचपी होगी या इनमें से कुछ नहीं होगी, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन में गिवन है कि एबीसी किसमें है, एपी में है। तो मुझे बताओ जब ये एबीसी एपी में है तो मैं इसको अगर टू से डिवाइड कर दूं, सभी टर्म को अगर मैं टू से डिवाइड कर दूं, तब ये सीक्वेंस क्या होगी आपकी बताओ, एबीसी बन जाएगी। और एबीसी तो क्या है, एपी में है, तो एबीसी अगर एपी में है तो क्या मैं ये नहीं कह सकता कि टू ए, टू बी और टू सी भी एपी में होंगे? बिल्कुल होंगे, क्योंकि एबीसी अगर एपी में है जो कि क्वेश्चन में गिवन है और मैं हर एक टर्म को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो जो नई सीक्वेंस आएगी वो भी तो एपी में होगी। और नई सीक्वेंस क्या आएगी, टू ए, टू बी और टू सी, और यही तो क्या है आपका f dash a, f dash b और एफ डैश सी है। तो यानी कि ये तीनों टर्म किस में होगी आपकी, एपी में होगी, ठीक है। तो बहुत आसान क्वेश्चन था, बस इसमें आपको मैं यही बताना चाहता हूँ कि सेकेंड डिग्री फंक्शन को आप इस तरीके से भी अज्यूम कर सकते हो, ठीक है, कोई बुराई नहीं है इसमें। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको y दे रखा है sine square alpha plus cos square alpha plus beta और प्लस में two sine alpha into sine beta into cos of alpha plus beta. आपसे क्या पूछा गया है, थर्ड डेरिवेटिव इसका पूछा है, किसकी रिस्पेक्ट में, अल्फा की रिस्पेक्ट में। अगर आप सीधा इसका थर्ड डेरिवेटिव निकालने की कोशिश करोगे तो भूल जाना कि एग्जाम में इस क्वेश्चन का आंसर सही निकाल पाओगे, ठीक है ना। दो चार मिनट वेस्ट कर दोगे और लास्ट में पता लगेगा आंसर भी गलत आ गया।
आप अल्फा की रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव निकालना चाहते हो तो यानी कि अल्फा को तो क्वेश्चन में मौजूद होना ही होना पड़ेगा, क्योंकि अल्फा ही नहीं होगा तो अल्फा के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, जीरो। तो अल्फा को तो आप छेड़ नहीं सकते, है ना। तो मैं कहता हूँ बीटा का क्या काम है, बीटा तो एक कांस्टेंट की तरह काम कर रहा है ना यहाँ पे। मैं कहता हूँ बीटा जब एक कांस्टेंट है, आप बीटा को जो आपका मन करे ना वो मान लो, आपका जो मन करे वो मान लो। मैं कहता हूँ मेरा मन कर रहा है कि बीटा को मैं जीरो मान लेता हूँ। क्यों? बीटा को जीरो मान लोगे तो ये टर्म सारी क्या हो जाएगी बताओ, जीरो हो जाएगी, क्योंकि साइन बीटा क्या होता है, जीरो, ठीक है। अच्छा ये बीटा को जीरो मानोगे तो ये क्या बन जाएगा, कोस स्क्वायर अल्फा, और ये साइन स्क्वायर अल्फा, और cos square alpha plus sine square alpha मुझे पता है क्या हो जाएगा, वन, यानी कि वाई कितना आ जाएगा मेरा, वन आ जाएगा। तो बताओ वाई तो कॉन्स्टेंट है, तो इसका first derivative, second derivative, third derivative सभी क्या होंगे आपके, जीरो होंगे। तो बस क्वेश्चन खत्म। बीटा को जीरो मानो तो वाई क्या आ गया बताओ आपका, साइन स्क्वायर अल्फा। इतनी ही बात इसमें बताने वाली थी बस। ये कोस स्क्वायर अल्फा प्लस में जीरो और ये पूरी टर्म हो जाएगी zero. Sine square plus cos square, cos square कितना आ गया, वन। तो ये अगर वन आ गया तो इसका अल्फा के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव क्या होगा, जीरो। अच्छा इसका फिर से डेरिवेटिव अगर आप निकालोगे सेकंड डेरिवेटिव तो भी जीरो आएगा, क्योंकि जीरो का तो डेरिवेटिव जीरो ही होएगा ना। और इसका थर्ड डेरिवेटिव निकालोगे आप तो भी क्या आएगा, जीरो। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जीरो है, ठीक है, क्वेश्चन खत्म। थर्ड क्वेश्चन देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें जो कंसेप्चुअल मिस्टेक हो सकती है मैं उसके बारे में सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ। ये तो सबको पता है कि y को आप पहले क्या करोगे, सिंप्लीफाई करोगे, है ना। Y को क्या करोगे, simplify. One minus two cos x का फॉर्मूला क्या होता है, टू साइन स्क्वायर एक्स, और one plus two cos x का फॉर्मूला क्या होता है, two cos square x. Two से टू कट गया, sine square by cos square कितना होता है आपका, tan x, tan square x होता है। अच्छा आपको ये पता होना चाहिए कि जब भी आप under root of x square निकालते हो तो उसका आंसर क्या लिखते हो, मोड ऑफ एक्स लिखते हो। क्यों? आप एक्स नहीं लिख सकते सीधा, एक्स लिख दोगे तो गलत हो जाएगा। क्यों? एक्स हो सकता है नेगेटिव हो, अगर एक्स नेगेटिव हो इसका मतलब तो आपने इसकी वैल्यू नेगेटिव लिख दी, लेकिन स्क्वायर रूट तो कभी भी नेगेटिव आता ही नहीं रियल नंबर का। तो जब आप इसका आंसर लिखोगे तो क्या लिखोगे, मोड ऑफ टेन एक्स लिखोगे। यानी कि ये तो छोटे बच्चे लिखते हैं कि स्क्वायर से स्क्वायर रूट काट दिया, लेकिन हम अगर लिखेंगे तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। अब मेरे को करना है कि ये प्लस का साइन बाहर आएगा या माइनस का साइन बाहर आएगा, बस ये देखना है। अच्छा एक्स कहाँ से कहाँ तक लाई करता है आपको बताओ, पाई बाय टू से पाई, इसका मतलब एक्स किस में लाई करता है, सेकंड क्वाड्रेंट में। अगर एक्स सेकंड क्वाड्रेंट में है तो मुझे ये बता दो कि टेन एक्स क्या होता है सेकंड क्वाड्रेंट में, tangent x is negative in second quadrant होता है, ये तो सब बच्चों को पता है। अगर ये खुद नेगेटिव है तो फिर बाहर क्या होएगा, इसके नेगेटिव साइन लगेगा, क्योंकि अंदर वाली वैल्यू टेन एक्स नेगेटिव है, बाहर नेगेटिव लगाओगे तभी तो ये पॉजिटिव बनेगी ना, और हमें वैल्यू पॉजिटिव बाहर निकालनी होती है मॉडुलस से, ठीक है। तो आपका जो y है ना, मैं बस यही बताना चाहता था, वो माइनस टेन एक्स आएगा। जो जल्दबाजी में बच्चे क्या कर देते हैं, टेन एक्स कर देते हैं और आंसर क्या है टिक कर देंगे सीकेंट स्क्वायर एक्स, है ना, वो गलत हो जाएगा। तो d y by d x, tan x का डेरिवेटिव क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स, तो इसका आंसर ये आएगा। तो बस इसमें यही एक इंपॉर्टेंट बात थी कि जब भी आप स्क्वायर रूट हटाते हो तो सीधा एक्स नहीं लिखते, क्या लगाते हैं, मोड लगाते हैं, और फिर ये देखोगे कि इसका एक्स बाहर आएगा आंसर या फिर माइनस एक्स बाहर आएगा।
अब ये देखो, ये क्वेश्चन आपने अगर टेंथ क्लास का मैथ अच्छे से पढ़ा है, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है, तो ये क्वेश्चन वहाँ पे आपने जरूर देखा होगा। अगर y आपको ये दे रखा है तो आपसे dy by D x पूछा है at x equal to pi by four, ये तो बाद की बात है, डेरिवेटिव आप निकाल के लास्ट में x को पाई बाई फोर पुट कर देना। लेकिन क्या आपको लगता है कि अगर आप इसका डायरेक्ट डेरिवेटिव करोगे तो क्वेश्चन ये आसान है, ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है? मुझे लगता है ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है। बट मैं कहता हूँ पहले इस फंक्शन को सिंप्लीफाई करो। डिफरेंशिएशन की एक बहुत अच्छी टेक्निक है कि पहले फंक्शन को सिंप्लीफाई करो, फिर जो सिंप्लीफाइड फॉर्म में आएगा आपका फंक्शन उसको आप क्या कर दो, डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है, और चैप्टर आपका आसान बन जाता है। तो ये क्वेश्चन टेंथ क्लास की ट्रिग्नोमेट्री का है, जहां हम इस वन को क्या लिखते थे, secant square x minus tan square x, क्योंकि secant square x minus tan square x सबको पता है क्या होता है, वन होता है ना, ये होता है। तो मैं इस वन को वही लिखने जा रहा हूँ यहाँ पे। तो मैं तभी कहता हूँ कि लास्ट जो छोटी क्लासों के मैथ्स है वो आपको अगर कंप्लीट आते हैं, सब कुछ उनकी नॉलेज है, तो फिर हायर लेवल के मैथ क्या है, आसान हो जाते हैं कुछ, ठीक है। वन को लिखो आप क्या, सीकेंट स्क्वायर एक्स माइनस में टेन स्क्वायर एक्स। इससे क्या होगा, देखो फंक्शन अभी आपको पता लग जाएगा कि फंक्शन को आप कितना सिंप्लीफाई कर दोगे। अच्छा ऊपर से देखो, क्या मैं secant x plus tan x common ले लूँ दोनों में से? अगर मैं secant x plus tan x common लूँगा तो क्या होएगा बताओ, यहाँ से वन बचेगा माइनस, यहाँ इसका फॉर्मूला क्या होता है, secant minus tan into secant plus tan, plus वाला कॉमन ले लोगे तो अंदर क्या बन जाएगा आपका, सीकेंट एक्स माइनस में tan x, secant x minus tan x, और नीचे क्या बन गया आपका, tan x minus secant x और प्लस के वन। और आप देखोगे तो आपका क्या कैंसिल हो जाएगा, देखो ये टर्म आपकी कैंसिल हो जाएगी, तो सिर्फ क्या बच गया अपने पास, सीकेंट एक्स प्लस में टेन एक्स बच गया वाई। अब बताओ क्या इसका डेरिवेटिव आप नहीं निकाल सकते, d y by d x, secant x का क्या होता है बताओ, secant x into tan x, और टेन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स। अब आपको किस पे निकालना है बताओ, x is equal to pi by four पे, at x is equal to pi by four put कर दो, x is equal to pi by four put करोगे तो सीकेंट पैंतालीस और टेंजेंट पैंतालीस और प्लस में सीकेंट पैंतालीस का स्क्वायर। अच्छा सीकेंट पैंतालीस कितना होता है, रूट टू, टेन पैंतालीस तो वन होता है, और ये रूट टू का स्क्वायर कितना आएगा, टू, तो आंसर कितना आ गया आपका, टू प्लस में रूट टू, टू प्लस में रूट टू हुई उस क्वेश्चन का क्या है आंसर है। तो बस मैं इन क्वेश्चंस में आपको यही बताना चाहता हूँ कि पहले फंक्शंस को आप क्या करो, सिंप्लीफाई करो, फिर उसका जो डेरिवेटिव होगा ना वो सिर्फ एक लाइन का डेरिवेटिव है, ठीक है। मतलब ये कंसेप्ट डिफरेंशिएशन का है ही नहीं, ये तो फंक्शन को सिंप्लीफाई करना आपको सीखना है बस, जिसमें क्या यूज होती है, ट्रिग्नोमेट्री यूज होती है। देखो ये फंक्शन है आपका y दे रखा है x into x minus one into x minus two, तो आपको dy by D x निकालना है। देखो इसका डेरिवेटिव तो कोई इलेवेंथ क्लास का बच्चा भी निकाल देगा, वो कहेगा सर आपने इतना आसान क्वेश्चन दिया क्यों है, मैं तो इसकी मल्टीप्लाई कर लूँगा x square minus x into x minus two, फिर x से मल्टीप्लाई करोगे x cube minus x square और माइनस टू से करोगे माइनस टू एक्स स्क्वायर और प्लस के टू एक्स, यानी कि फंक्शन आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपका ये आ गया है ना, ये आ गया। अब बताओ क्या इसका डेरिवेटिव निकालना मुश्किल है? D y by d x कितना आ गया, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के सिक्स एक्स और प्लस के टू। आंसर तो आ गया, लेकिन मैं इतना आसान क्वेश्चन ऐसे इंक्लूड नहीं करूंगा कि इसका सिर्फ मैंने डेरिवेटिव आपसे पूछा है। मैं इस क्वेश्चन के थ्रू आपको कुछ बताना चाहता हूँ, ठीक है। आप सभी ने डिफरेंशिएशन में प्रोडक्ट रूल पढ़ा है, प्रोडक्ट रूल तो सबने पढ़ा है, ये तो डिफरेंशिएशन का बेस है। जैसे मान लो y आपका हो, दो फंक्शन की प्रोडक्ट हो f x into g x, तो बताओ d y by d x आप कैसे निकालते थे? फर्स्ट फंक्शन को आप सेम लिखते हो और सेकंड का क्या करते हो, डेरिवेटिव, फिर प्लस का साइन, फिर सेकंड फंक्शन को सेम इंटू फर्स्ट फंक्शन का क्या करते हो, डेरिवेटिव। ये तो सबने पढ़ा है आपने, है ना, प्रोडक्ट रूल बोलते हैं इसको। लेकिन मैं आज आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये प्रोडक्ट रूल सिर्फ दो फंक्शन के ऊपर ही अप्लाई नहीं होता, इस प्रोडक्ट रूल को आप एक्सटेंड कर सकते हो to any number of functions. Function चाहे तीन हो, चाहे चार हो, पाँच हो, छः हो, कितने भी फंक्शन हो, आप इस प्रोडक्ट रूल को एक्सटेंड कर सकते हो। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या, extension of product rule, extension of product rule की इस प्रोडक्ट रूल को तीन फंक्शन पे भी आप अप्लाई कर सकते हो। वो कैसे करोगे वो बताता हूँ। To any number of functions, to any number of function, यानी कि दो से ज़्यादा फंक्शन भी जब आएंगे तब भी हम उस पर प्रोडक्ट रूल लगा पाएंगे, लेकिन वो लगता कैसे वो बता रहा हूँ। जैसे y इक्वल टू है f x into g x, paper के अंदर मैक्सिमम क्वेश्चन जो आएगा वो तीन फंक्शन वाला आ जाएगा, ठीक है ना। चार का आ जाए तब भी आप कर सकते हो, मैं ऐसा रूल बता दूंगा आपको। D y by d x क्या होगा, देखो इसमें आपको ये करना होता है, इन तीनों में से एक एक फंक्शन का क्या करते जाओ आप, डेरिवेटिव करते जाओ, और बाकी दो फंक्शंस को क्या रखते जाओ, सेम रखते जाओ। जैसे पहले आप क्या कर दो, एफ एक्स का डेरिवेटिव कर दो और इसके साथ में इनटू में जी एक्स और एच एक्स को क्या रखो, सेम रखो। फिर क्या करो, दूसरे स्टेप में प्लस का साइन डालो, फिर जी एक्स को डेरिवेटिव कर दो इसका, जी डैश एक्स और एफ एक्स और एच एक्स को क्या लिख दो, सेम लिख दो। फिर तीसरे स्टेप में प्लस का साइन, फिर एच का डेरिवेटिव करो यानी एच डैश एक्स और एफ एक्स को और जी एक्स को क्या लिख दो, सेम लिख दो। तो समझ गए। अब चार फंक्शन के ऊपर होता तो भी आप अप्लाई कर दोगे, पहले एफ डैश एक्स कर दो, बाकी दोनों को सेम, फिर जी डैश एक्स इंटू बाकी दोनों की प्रोडक्ट, फिर एच डैश एक्स इंटू बाकी दोनों की प्रोडक्ट। तो आप इजीली समझ गए होगे कि इसका डेरिवेटिव हम ऐसे भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अब देखो मैं इसको निकाल के दिखाता हूँ। D y by d x, ऊपर वाला फंक्शन देखो अब ये, ये रहा फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव और बाकी दोनों सेम लिख दिया मैंने, प्लस सेकंड का डेरिवेटिव कितना वन और बाकी दोनों सेम, प्लस थर्ड फंक्शन का डेरिवेटिव यानी कि वन और बाकी दोनों फंक्शन सेम। अब इनको आप सोल्व करके मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा आपका आंसर, यही आएगा। ये कितना है, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस के सिक्स एक्स और प्लस के टू, यही आपका क्या है इस क्वेश्चन का आंसर है। मैं सिर्फ यही बताना चाहता हूँ आपको कि प्रोडक्ट रूल को हम कितने भी नंबर ऑफ फंक्शंस पे एक्सटेंड कर सकते हैं, ये सिर्फ दो फंक्शन के लिए ज़रूरी नहीं है। हम सिर्फ दो फंक्शन का रूल किस में बताते हैं, प्लस टू के बच्चों को बताते हैं, ठीक है ना। लेकिन हम अब हायर लेवल का एग्जाम देने वाले हैं तो हमारे को पता होना चाहिए कि सिर्फ दो फंक्शन के लिए नहीं बल्कि कितने भी फंक्शन हो उनके ऊपर प्रोडक्ट रूल लगता है। अब मैं इसके ऊपर बेस्ड आपको अच्छा क्वेश्चन कराता हूँ। देखो ये वाला क्वेश्चन है, Y आपको दे रखा है, तीन फंक्शन की प्रोडक्ट है, है ना, इसको f मान लो, इसको g मान लो, इसको h मान लो, यानी कि एफ एक्स, जी एक्स और एच एक्स। आपको dy by D x निकालना है at x is equal to minus one. मैंने अभी आपको पिछले क्वेश्चन में बताया कि तीन फंक्शन के ऊपर अगर आपको प्रोडक्ट रूल एक्सपेंड करना हो तो आप कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं सिर्फ इस क्वेश्चन को इसलिए इंक्लूड किया है ताकि एक नई बात और मैं आपको सिखा सकूं कि पेपर के अंदर सब कुछ लिखना हमेशा ज़रूरी नहीं होता। ऑब्जर्वेशन से कई बार ऐसी ऐसी चीज़ें हम सोल्व कर लेते हैं जो हमारे को देखने में मुश्किल लगती है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन के थ्रू मैं आपको वही सिखाने वाला हूँ। मुझे बताओ dy by D x तो सब बच्चों को निकालना आता है ना, लेकिन वो होगा क्या, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव, फर्स्ट फंक्शन का डेरिवेटिव यानी कि वन, और सेकंड फंक्शन और थर्ड फंक्शन क्या लिखते हो आप, बिल्कुल एज इट इज लिखते हो, ये तो मैंने आपको अभी बताया था। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ प्लस, अब की बार क्या करते हो आप, सेकंड फंक्शन का डेरिवेटिव निकालते हो, यानी कि जी डैश एक्स निकालते हो आप, जी डैश एक्स, उसमें फर्स्ट फंक्शन यानी वन प्लस एक्स और एच डैश एक्स आप क्या लिख, सॉरी एच एक्स क्या लिखते हो आप, सेम। फिर क्या करते हो आप, थर्ड फंक्शन का डेरिवेटिव लिखते हो यानी एच डैश एक्स और उसमें फर्स्ट फंक्शन एफ और सेकंड फंक्शन जी एक्स आप सेम लिखते हो, है ना। आप सोचोगे कि मैंने इसको ऐसे क्यों लिखा है, ताकि मैं कुछ आपको यहाँ पे दिखा सकूँ। आपको डेरिवेटिव निकालना है at x is equal to minus one. जब आप at x is equal to minus one, x को जब आप माइनस वन पुट करोगे तो क्या ये जीरो नहीं हो जाएगा पूरा, क्या ये जीरो नहीं हो जाएगा? तभी मैंने ये लिखा नहीं क्योंकि मुझे पता था कि ये जीरो होने वाला है, तो बस मैं x को माइनस वन इसमें पुट करूंगा, ठीक है। तो क्या आएगा बताओ, थ्री प्लस वन इसकी पावर वन बाय टू और नाइन माइनस वन इसकी पावर वन बाई थ्री, तो ये कितना आ गया टू और ये भी कितना आ गया टू, आंसर कितना आ गया फोर। तो मैं सिर्फ यही आपको बताना चाहता था कि सब चीज़ें लिखनी ज़रूरी नहीं होती, क्वेश्चन को ऑब्जर्व किया करो कि x को माइनस वन पुट कर रहे हो आप, यानी x प्लस वन तो क्या बनने वाला है, जीरो बनने वाला है, तो जहाँ पे x प्लस वन आएगा उस टर्म को आप क्यों सोल्व करते हो, वो तो वैसे ही जीरो बन जाएगी, ठीक है। तो सिर्फ आप क्या करो, पहली टर्म के अंदर x को माइनस वन पुट कर दो और आपका आंसर आ जाएगा। ये क्वेश्चन देखो, मैं कह रहा हूँ हर क्वेश्चन के अंदर आपको मैं कुछ ना कुछ नई चीज़ जरूर बताऊंगा, ठीक है, ताकि आपके पहले अगर किसी ने मैथ को अच्छे तरीके से पढ़ रखा है और उसकी भी कुछ कंसेप्ट्स की क्या है रिवीजन हो जाए। अब ये अगर किसी बच्चे को एक्सपेंशन आती है, जैसे साइन एक्स की, कोस एक्स की, टेन एक्स की, log of one plus x की, log of one minus x की, ई की पावर एक्स की, ए की पावर एक्स की, तो ये क्वेश्चन को देखते ही वो आंसर टिक कर देगा कि इसका आंसर क्या होगा, वाई होगा। कैसे होगा, मैंने आपको बताई हुई है कि ई की पावर एक्स की जो एक्सपेंशन होती है वो क्या होती है बताओ, one plus x by one factorial, x square by two factorial plus x cube by three factorial और प्लस ये चलती रहती है, है ना, इन्फिनिटी तक ये चलती रहती है, कभी भी ख़त्म नहीं होती। ये ई की पावर एक्स की एक्सपेंशन होती है। तो आप कहोगे कि हमें इस क्वेश्चन में जो y गिवन है ना वो तो ई की पावर एक्स ही है, वो तो क्या है आपका ई की पावर एक्स है। आपसे dy by D x पूछा गया है, dy by D x e की पावर एक्स का क्या होता है, ई की पावर एक्स होता है। अच्छा ई की पावर एक्स तो आप कहोगे सर वाई है, तो मैं कहता हूँ वाई तो है और इसका आंसर भी क्या है, वाई है। लेकिन क्या हो अगर आप इसको एक्सपेंशन याद ही ना आए पेपर में, किसी बच्चे को अगर एक्सपेंशन याद ही ना हो और उसने डिफरेंशिएशन को बहुत अच्छे से पढ़ा है तो भी कोई बात नहीं, तब भी वो सोल्व कर देगा, है ना। निकालो dy by D x, एक्सपेंशन हम यूज ही नहीं कर रहे। बताओ वन का डेरिवेटिव क्या, जीरो, प्लस एक्स का डेरिवेटिव क्या, वन, यानी one by one factorial, plus x square का डेरिवेटिव कितना, टू एक्स, नीचे टू फैक्टोरियल, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव कितना, थ्री एक्स स्क्वायर, नीचे थ्री फैक्टोरियल। यही तो चलेगा क्योंकि प्लस माइनस में हम डेरिवेटिव क्या है अलग अलग करते हैं। अब बताओ ये तो जीरो, ये वन, ये टू से देखो टू फैक्टोरियल क्या होता है आपका, टू इंटू वन होता है ना, तो ये क्या बचेगा एक्स बाई वन, वन को मैं वन फैक्टोरियल लिख दूँ। अच्छा अब ये बताओ एक्स स्क्वायर ऊपर थ्री है नीचे थ्री फैक्टोरियल है, तो बताओ क्या हो गया ये आपका थ्री और ये क्या होता है सिक्स, ये कितना हो गया वन बाय टू, यानी कि नीचे टू आ गया। क्या टू को मैं टू फैक्टोरियल लिख सकता हूँ? आप कहोगे लिख सकते हो बिल्कुल। तो देखो क्या ये फिर से आपका ये ई की पावर एक्स नहीं बन गया, यानी कि ई की पावर एक्स को तो छोड़ दो, क्या ये फिर से आपका वाई नहीं बन गया क्या? यही तो है ये, है ना। तो ये फिर से आपका क्या बन गया, वाई बन गया। तो मैं यही बताना चाहता हूँ, अगर आपको एक्सपेंशन याद होगी तो आपको लिख के देखने की कुछ भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधा ही बता दोगे। अगर एक्सपेंशन याद नहीं होगी तो ये पंद्रह बीस सेकंड आपके यहाँ पे वेस्ट हो जाएंगे, बट क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन सोल्व नहीं कर सकते, बट कुछ चीज़ें अगर आप याद रखते हो ना तो वो क्या है बहुत यूजफुल होती है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें भी बहुत अच्छी बात मैं बताऊंगा आपको कि y इक्वल टू आपको दे रखा है secant of tan inverse x और आपको निकालना है dy by D x. तो अगर आप डायरेक्ट इसका डेरिवेटिव निकालने जाओगे तो क्वेश्चन हो जाएगा लेंदी। मैंने क्या बताया, अगर मैं इसको किसी न किसी तरह से कन्वर्ट कर दूं सीकेंट इनवर्स एक्स में, तो मैं सीकेंट से सीकेंट इनवर्स को कैंसिल कर दूंगा और मेरा आंसर सिर्फ किस में आ जाएगा, एल्जेब्रा में आ जाएगा। जैसे x आ गया या एक्स स्क्वायर आ गया, ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो आप कहोगे सर आप तो ये बात कर रहे हो कि tan इनवर्स एक्स को सीकेंट इनवर्स समथिंग थीटा लिख दो, है ना, यानी कि थीटा की वैल्यू तो चेंज होएगी हंड्रेड परसेंट, बट वो होगी क्या वो मैं देखना चाहता हूँ। आप सीधा तरीका ये क्या करो, लेट कर लो इस tan इनवर्स एक्स को आप क्या मान लो, थीटा मान लो, इसको क्या मान लो, थीटा। तो एक्स कितना आ गया आपका, टेन थीटा, एक्स कितना आ गया बताओ, टेन थीटा। अब आप यहाँ से सीकेंट थीटा की वैल्यू निकाल लो, एक्स को लिख दिया मैंने एक्स बाई वन। अच्छा टेन थीटा क्या होता है सबको पता है, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, यानी एक्स बाई वन, तो ये साइड कितनी हो जाएगी वन प्लस एक्स स्क्वायर का अंडर रूट। तो मुझे बताओ सीकेंट थीटा क्या होता है आपका, हाइपोटेनियस अपॉन में बेस, यानी कि वन प्लस में एक्स स्क्वायर का अंडर रूट अपॉन में वन, ये हो गया। तो सीकेंट थीटा आ गया। अच्छा सीकेंट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं बताओ मेरे को, यहाँ से <clears throat> आप सीकेंट थीटा को क्या, थीटा को क्या लिख सकते हो फिर यहाँ से आप सीकेंट इनवर्स वन प्लस में एक्स स्क्वायर का अंडर रूट लिख सकते हो। और थीटा, थीटा हमने क्या माना था, टेन इनवर्स एक्स। तो मेरे कहने का मतलब ये है, मैं एक इनवर्स फंक्शन को दूसरे इनवर्स फंक्शन में बहुत आसानी से चेंज कर सकता हूँ ट्रायंगल बना के, ठीक है। तो y को मैंने क्या लिख दिया, secant of tan inverse x, tan inverse को मैंने लिखा secant inverse under root of one plus x square, secant से सीकेंट इनवर्स कैंसिल, आंसर आ गया हमारा सिंपल ये बस। अब इसका डेरिवेटिव तो कोई भी बता देगा, d y by d x कितना होता है बताओ, one by two as it is ये, और अंदर वाले फंक्शन का डेरिवेटिव यानी कि टू एक्स, टू से टू कट गया, आंसर आ गया हमारा ये। लेकिन आपको पूछा है at x is equal to one, तो इसमें पुट कर दो आप x is equal to one, तो d y by d x आपका कितना आएगा, वन बाई रूट टू, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है वन बाई रूट टू। तो मैं इसमें आपको ये बता दिया मैंने कि एक इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को दूसरे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, बस यही बात थी। अब देखो ये क्वेश्चन मैं आपको पिछले लेक्चर में करवा चुका हूँ। मैंने क्या टॉपिक बताया था आपको, फर्स्ट सिंप्लीफाई देन डिफरेंशिएट, ये वही क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें आप खुद ट्राई करके देखो एक बार कि क्या इसका आंसर आना चाहिए। देखो इसमें हमने क्या किया था, ये फंक्शन जैसे ही मैं देखता हूँ ना तो मेरे दिमाग में तुरंत आ जाता है कि ये तो आपका क्या होता है two tan x sine two theta का फॉर्मूला क्या होता है बताओ, sine two theta two tan theta और अपॉन में one plus tan square theta होता है ना। यानी कि अगर मैं यहाँ पे x की जगह, अगर मैं x की जगह क्या पुट कर दूँ, टेन थीटा पुट कर दूँ तो बात बन जाएगी। X की जगह टेन थीटा यानी कि थीटा को आप, सॉरी टेन इनवर्स एक्स को आप क्या लिख सकते हो, थीटा लिख सकते हो, टेन इनवर्स एक्स को क्या लिख सकते हो, थीटा। तो मुझे बताओ एफ एक्स आपका कितना बन गया, two into tan inverse x क्या है ये थीटा, प्लस में साइन इनवर्स ये क्या बन गया टू एक्स, एक्स का मतलब टेन थीटा और one plus tan square theta यानी कि टू थीटा प्लस में साइन इनवर्स, और ये क्या होता है आपका साइन टू थीटा, साइन से साइन इनवर्स कैंसिल हो गया तो two theta plus two theta कितना हो गया फोर थीटा। अच्छा थीटा कितना है हमारा, देखो यहाँ से थीटा कितना है टेन इनवर्स एक्स, तो देखो y को सिंप्लीफाई करके मैंने कितना आसान बना दिया। तो अब तो कोई भी बता देगा d y by d x, y कह लो या एफ, एफ एक्स कह लो, एक ही बात है ना, फोर और टेन टेन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव ये होता है। अब किस पे निकालना है आपको, at x equal to one by two, तो एक्स को क्या पुट कर दो आप, वन बाई टू पुट कर दो, तो d y by d x कितना आ जाएगा बताओ, फोर वन प्लस में एक्स को वन बाई टू पुट करोगे तो ये आ जाएगा, तो यानी कि four upon five by four, four ऊपर चला जाएगा, sixteen by five, sixteen by five ही इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। तो सिर्फ मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि डायरेक्ट कभी भी डिफ्रेंशिएट मत कर देना, पहले फंक्शंस को सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई हो, होके ये फंक्शन देखो इतना छोटा बन जाएगा और इसका डेरिवेटिव तो आप आसानी से कर सकते हो। लास्ट क्वेश्चन देखो, ये मैंने आपको लास्ट लेक्चर के अंदर आपको कंसेप्ट समझाया था कि ये क्या होता है कंसेप्ट, कि जैसे y अगर आपको मान लो ये गिवन हो, y अगर ये है तो मुझे बताओ dy by D x जो होता है वो क्या आता है, डेरिवेटिव ऑफ जो ये वाला एफ एक्स होता है आपका, है ना, ये वाला जो एफ एक्स होता है क्या, इसका एफ डैश एक्स आता है, लेकिन ऊपर अगर माइनस साइन हो तो मैंने बताया था आंसर किसका आता है, माइनस का। लास्ट लेक्चर देख लेना आप सेवनटीन्थ, उसके अंदर मैंने ये सारी बात आपको बताई हुई है, ठीक है। तो बताओ minus derivative of f dash x, यानी कि सॉरी डेरिवेटिव नहीं, ये क्या होता है, एफ डैश एक्स आता है इसका आंसर ना, डेरिवेटिव ऑफ किसका, एफ एक्स क्या होता है ये, तो एक्स का डेरिवेटिव कितना होता है माइनस वन, इसका आंसर कितना आ जाएगा आपका माइनस वन। ऊपर अगर प्लस हो तो आंसर प्लस वन, ऊपर अगर माइनस हो तो आंसर क्या आ जाएगा माइनस वन। अब इसको आप सोल्व भी कर सकते हो, अगर आपको मान लो ये नहीं याद रहता तो मैंने आपको बताया था इससे न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को आप डिवाइड कर दो, dividing numerator and denominator by b cos x. जब आप डिवाइड करोगे तो आपका y क्या बन जाएगा बताओ, tan inverse a by b और माइनस में क्या आ जाएगा आपका टेन एक्स और नीचे आपका क्या आ जाएगा वन प्लस में a by b tan x, ये आ जाएगा। अब मुझे बताओ फॉर्मूला होता है एक आपका tan inverse a minus tan inverse b का, वो फॉर्मूला क्या होता है tan inverse a minus b upon one plus a b होता है ना ये फॉर्मूला। अब आप मेरे को देख के बता दो, क्या आपको इस चीज़ को देख के ये नहीं याद आई कि ये ए का काम कर रहा है और ये बी का काम कर रहा है, तो ये वही तो बन गया tan inverse a minus b upon one plus a b. तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, tan inverse a minus tan inverse b. अब बताओ ये क्या आ गया आपका tan inverse a by b और ये टेन से टेन इनवर्स कैंसिल, क्या बच गया एक्स, तो वाई आ गया आपका। तो बताओ d y by d x तो बिल्कुल आसान है, ये तो कांस्टेंट है, डेरिवेटिव क्या जीरो, और एक्स का डेरिवेटिव वन, आंसर कितना आ गया माइनस वन। ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन आप खुद सोच लो कि पेपर में आपको क्या करना है, ये वाली चीज़ करनी है या ये वाली चीज़ करनी है, ठीक है ना। ये करोगे तो आंसर डायरेक्ट टिक कर दोगे दो सेकंड के अंदर, ये टिक कर दोगे तो पंद्रह बीस सेकंड आपकी वेस्ट हो जाएगी, ठीक है। और एक एक सेकंड की वैल्यू है एग्जाम के अंदर। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं। डिफरेंशिएशन के अंदर मैंने काफ़ी कुछ बताया और मैं अभी और बहुत सारी चीज़ें डिफरेंशिएशन के अंदर आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और सारी डिफरेंशिएशन की ट्रिक कंसेप्ट जब आप मेरे से सुन लोगे उसके बाद आप डिफरेंशिएशन के क्वेश्चन सोल्व करना, आपको मज़ा आएगा, ठीक है ना, सोल्व करने में। और thanks for watching this video, we will meet in the next lecture. Till then bye bye, take care.